दुनिया में करीब 3,20,000 तक के वाइरस हैं जो मैमल्स को इंफेक्ट कर सकते हैं मैमल्स यानि इस्तंधारी जीव यानि जो अंडा नहीं देते बलकि बच्चे को जनम देते हैं इन में से सबसे खतरनाक वाइरस हर साल दुनिया भर में लगभग 1,5 करोड लोगों की जान ले लेता है जानिए कोरोना वाइरस से पहले किन वाइरसों ने मचाया आतंग वाइरसों की गिंती प्रित्वी के सबसे पुराने जीवों में होती है ये हर जगे पाय जाते हैं और जीवन के लिए खतरा बन सकते हैं दुनिया में ऐसा कोई जीव नहीं है जिसे वाइरस इंफेक्ट नहीं करते हो आईए देखते हैं दुनिया में अब तक के 10 सबसे खतरनाक वाइरस कौन कौन से है रोटा वाइरस रोटा वाइरस को चाइल्ड किलर वाइरस भी बोला जाता है ये करीब 5 दुनिया भर में हर साल 5 लाख बच्चों की जान लेता है ये नवजात बच्चों और 6-8 साल तक के बच्चों में घातक डाइरिया फैलाता है जिससे कई बार बच्चों की जान तक चली जाती है चेचक, दूसरे किसी भी वाइरस की तुलना में चेचक दुनिया के सबसे अधिक लोगों की जान 30 से 50 करोड मौद ले चुका है क्योंकि इस वाइरस का आरो यानि रीप्रोडक्शन नंबर 3.5 से 6 के बीच में होता है यानि इस वाइरस से संक्रमित एक व्यक्ती 3 से 6 लोगों को संक्रमित कर सकता है इसका फैटिलिटी रेट 90 प्रितिशत होता है हाला कि वैक्सिनेशन के जरिये इस वाइरस को अब दुनिया से पूरी तरह खत्म कर दिया गया है मीजल्स मीजल्स को आम भाशा में खसरे का रोग कहा जाता है पिछले 1.500 साल में ये करीब 20 करोड लोगों की जान ले चुका है पुराने रिकॉर्ड्स के हिसाब से ये हर साल करीब 2 लाख लोगों की जान ले लेता है हाला कि अब वैक्सिनेशन के जरीए इस वाइरस को कंट्रोल कर लिया गया है लेकिन खसरे के मामले में सबसे बुरी बात ये है कि इस वाइरस से संक्रमित एक व्यक्ती 12-18 लोगों को संक्रमित कर सकता है इबोला और मारबर्ग वाइरस आज की दुनिया के सबसे खतरनाक वाइरस में शामिल है क्योंकि इनका अभी तक कोई पुखता इलाज या वैक्सिन इजात नहीं किया जा सका है जबकि इन वाइरस का फैटिलिटी रेट 90 प्रतिशत तक है इन दोनों वाइरस के लक्षन लगभग एक जैसे होते है इन से संक्रमित होने के बाद व्यक्ति को हैम्रेजिक फीवर और गन फेलियर जैसी समस्याइं हो जाती है डेंगू डेंगू वाइरस मच्चरों के काटने से फैलता है ये वाइरस दुनिया की 110 देशों में पाया जाता है और हर साल करीब 10 करोड लोगों को इनफेक्ट करता है जिन में से करीब 20,000 लोगों की मौत हो जाती है जिन लोगों को ये वाइरस दोबारा जगड लेता है वे अक्सर गंबीर स्थिती में पहुँच जाते है पीत जोर जब किसी व्यक्ती में येलो फीवर की स्थिती बहुत अधिक गंबीर होती है तो उसकी नाख, आख, मूँ और पेट से खून आने लगता है इस स्थिती में पहुँचने वाले मरीजों में से करीब 50 प्रतिशत लोगों को 7-10 दिन के अंदर ही अपनी जान से हाथ दोना पड़ता है आज भी येलो फीवर दुनिया भर में करीब 2 लाख लोगों को इनफेक्ट करता है और करीब 30,000 लोगों की जान लेता है फ्लू के कारण दुनिया भर में हर साल करीब 5 लाख लोगों की जान चली जाती है सबसे खतरनाक फ्लू पैंडमिक पैंडमिक उस बिमारी को कहते हैं जो दुनिया के बड़े हिस्से को अपनी गिरफ्त में ले सकती है पैंडमिक में Spanish Flu से 5 से 10 करोड लोगों की जान ली ये अब तक का सबसे खतरनाक फ्लू पैंडमिक माना जाता है रेवीज रेवीज को पुराने वक्त से ही एक बहुत अधिक खतरनाक बिमारी माना जाता रहा है रेवीज की बीमारी चमकादर या कुत्ते के काटने या नाखून गढ़ाने से भी हो सकती है इस बीमारी से दुनिया भर में हर साल साथ हजार लोगों की मौत हो जाती है इन में से अधिकतर मौतें अफरीका और सदन एशिया में होती है हेपेटाइटिस B at C हेपेटाइटिस B हर साल करीब 7 लाख लोगों की जान ले लेती है वर्दमान में ये सबसे खतरनाग बीमारियों में गिनी जाती है ये लीवर पर सबसे पहले अटेक करती है जिससे लीवर, कैंसर या लीवर डैमेज हो जाता है इस बीमारी में होने वाला लीवर डैमेज पर्मानेंट होता है जिसे इलाज से ठीक नहीं किया जा सकता हेपेटाइटिस C से दुनिया में हर साल करीब 3,5 लाख लोगों की डेथ हो जाती है HIV AIDS एक्सपर्स के अनुसार वर्तमान समय में दुनिया भर में करीब 4 करोड लोग HIV वाईरस से पीडित है एक अनुवान के मताबिक पिछले 30 साल से हर साल करीब 20 लाख लोग इस बीमारी के कारण अपनी जान से हाथ दो बैटते हैं अब तक करीब 5 करोड लोग इस बीमारी के कारण मड़ चुके हैं उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आया है तो हमें लाइक करके जरूर बताएं साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें